Good morning student, I am Jyoti from Navjyoti Global School Pahadpani. How are you all? आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर एट की पोयम बुक्स। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, read and learn this poem क्या रहा है। Come in, come in, said the library door. I opened it wide and saw books galore. तो लाइब्रेरी जो होती है, लाइब्रेरी वो जगह होती है जहाँ पे बहुत सारी बुक्स होती हैं, ठीक है। तो कह रहा है कम इन कम इन, अंदर आओ अंदर आओ, ऐसा लाइब्रेरी डोर बोलती है। और कह रही है I open it wide and saw books galore. मैं अपने आप को और चौड़ा खोल लेती हूँ और आप जो है यहाँ अंदर बुक्स का ग्लोर देखो, मतलब बहुत सारी बुक्स रखी हुई है यहाँ पर, उसे देखो। कौन कौन सी हैं देखो। Tall skinny books up high on the shelves, little fat books that stood by themselves. देखो एक टॉल स्किनी बुक है, मतलब लंबी जिनकी स्किन होती है वो सेल्फ में कैसे खड़ी हैं, बिल्कुल सीधे रखी हुई है, हाई ऊंचाई ऊंचा करके रखी हुई हैं। और little far books, little fat books मतलब थोड़ी सी मोटी बुक्स होती हैं जो, वो भी जो है एक के ऊपर एक जो है वहाँ पर रखी हुई है। सेल्फ्स जो होता है खाने होते हैं, ठीक है, जैसे एक अलमारी टाइप की होती है तो उसमें बहुत सारे सेल्फ्स होते हैं ना, तो ऐसे ही लाइब्रेरी में भी बहुत सारे सेल्फ्स होते हैं और हर सेल्फ में अलग अलग बुक्स होती हैं। I opened one up and sat down to look. मैंने एक बुक खोली और मैं बैठ गया उसे देखने के लिए। The pictures told stories, what a wonderful books. और उसमें जो है पिक्चर मतलब चित्रों की मदद से स्टोरी बताई गई थी। कितनी वंडरफुल, कितनी सुंदर बुक है, है ना। ठीक है, आप समझ गए इस चीज़ को। देखिए एक बार और हम इसको पढ़ लेते हैं। Come in come in said the library door. I opened it wide and saw books galore. Tall skinny books up high on the shelves, little fat books that stood by themselves. I opened one up and sat down to look. The picture told stories. What a wonderful books. Okay, चलिए न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। लाइब्रेरी मीन्स होता है पुस्तकालय, मतलब जहाँ पर बहुत सारी बुक्स रखी होती हैं। और वाइड मीन्स होता है चौड़ा, ग्लोर बहुत सारी बुक्स इकट्ठा होती रखी होती हैं उसे बोलते हैं, ठीक है, बहुत मतलब बुकों का भंडार समझ लीजिए। स्किनी, ठीक है, उसकी स्किन मतलब लंबी है चौड़ी है, उसकी स्किन हम उसको बोल सकते हैं कि उसका टाइप। सेल्फ्स मैंने बताया जैसे कि अलमारी में अलग अलग खाने होते हैं, वैसे ही लाइब्रेरी में जो अलमारी होती है उसमें अलग अलग खाने होते हैं, तो सेल्फ्स मतलब उसके अलग अलग खाने। और वंडरफुल मीन्स है सुंदर, ठीक है। तो चलिए अब हम इसके क्वेश्चन आंसर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, what did the library door say.
The library door said come in come in ठीक है तो लाइब्रेरी डोर क्या कहती है कि अंदर आओ अंदर आओ। What did the books in library look like book जो है लाइब्रेरी में कैसी दिख रही, कैसी कैसी थी? The books in the library were tall skinny little and fat okay What did the children in the poem like looking at the picture? The children in the poem like looking at the picture because they told story. जो बच्चा जो पोएम में है उसे पिक्चर वाली बुक अच्छी लगी, ऐसा क्यों? क्योंकि जो पिक्चर वाली बुक है वो उसे स्टोरी पिक्चर की हेल्प से बताती है है ना? अब देखिए what word sign have you seen or hear at home आप जब घर में रहते हैं तो क्या सुनते हैं? Get in at the vegetable shop how much for this है ना? At the library be silent silent please जब आप लाइब्रेरी में जाते हैं तो इस तरीके से बोला जाता है। At the do doctor place don't smoke doctor की जो जगह होती है डॉक्टर यानी कि हॉस्पिटल वहाँ पे क्या लिखा रहता है? Don't smoke at the bus stop bus stop में क्या लिखा रहता है? Come in quick queue line में खड़े रहिए। At the toy shop what do you want toy shop में बोला जाता है कि आपको क्या चाहिए? Do you like the reading story books आपको स्टोरी बुक्स पढ़ना पसंद है? आ, हाँ क्योंकि स्टोरी बुक्स <coughs> बहुत अच्छी होती हैं है ना? उनमें हमें पिक्चर्स दिखाई होती हैं ठीक है? Do you like to reading story books पर हो गया है। What kind of stories do you like आपको किस तरह की स्टोरी पसंद है? Comic like Tintin Asterix आपको भी एक्सटेरिक्स आपको भी जो है अलग अलग स्टोरी की बुक पसंद होंगी तो आप उनका नाम भी लिख सकते हैं, ठीक है? The word galore means is great number do you also have a class library which keep many books can you borrow books तो कह रहा है बुक्स ग्लोर वर्ड मीन्स होता है बहुत सारी बुक्स एक साथ, ठीक है? तो ऐसे ही आप क्या आपके स्कूल में भी लाइब्रेरी है? और यदि है तो क्या वहाँ पर बहुत सारी बुक्स हैं? और क्या आप अब उन बुक्स को अपने साथ ले जा सकते हैं? Yes, I have a class library as well as school library. I can borrow books from both of them. हमारे स्कूल में कह रहा है क्लास में भी लाइब्रेरी है और स्कूल में भी लाइब्रेरी है। यदि आपके स्कूल में और क्लास में दोनों में लाइब्रेरी है तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं और यदि आपके केवल स्कूल में लाइब्रेरी है तो आप केवल स्कूल के लिए भी लिख सकते हैं, ठीक है? Make word families the first word is each has been written for you जैसे कि आपको लास्ट में इनका एंड ई एल एल में ए I L में ई ई में और ओ ओ के में होना चाहिए। तो दे, पहले देखिए ई एल एल में well sell bell spell tell ठीक है? ए I L में टेल मेल ट्रेन रेल ठीक है? और ई ई में सी थ्री बी थ्री और ओ ओ के में होगा book look crook shook brook ठीक है? Fill in the blanks after reading these sentence आपको इस सेंटेंस में क्या भर सकते हैं ये बताना है। एन तो आप लिख सकते हैं an airport is a place where aeroplane take off and land ठीक है?
दूसरा है a place a kitchen is a place where food is cooked है ना? किचन में खाना बनता है। A hospital is a place where sick people are taken care of जो हॉस्पिटल है वहाँ पर बीमार लोगों की केयर की जाती है, ख्याल रखा जाता है। A shop is a place where you can busy buy things shop ऐसी चीज़ है जहाँ से आपको चीज़ें खरीदने को मिलती हैं। A school is a place where children study और स्कूल ऐसी जगह है जहाँ पर बच्चे पढ़ा करते हैं, ठीक है? I hope ये चैप्टर इसके क्वेश्चन आंसर आपको समझ में आ गए होंगे। Thank you.